किसान भाइयों, मैं हूं कृषि विशेषज्ञ और मैं आप सभी को स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Unnat farming में। किसान भाइयों, आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाला हूं ऐसी पांच गलतियों के बारे में जिसको अगर आप करते हैं तो आपका प्रो-ट्रे नर्सरी पूरी तरीके से बर्बाद हो सकता है। तो किसान भाइयों, चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। बात करते हैं पहली गलती की। तो पहली गलती है सीड ट्रीटमेंट ना करना, यानी कि बीज का उपचार ना करना। सीड सोइंग से पहले यानी कि बीज को बोने से पहले हमें सीड का ट्रीटमेंट करना पड़ता है, यानी कि बीज का उपचार करना पड़ता है। बीज उपचार करने के लिए हम किसी फंजीसाइड यानी कि फफूंदनाशी का प्रयोग करते हैं। किसान भाइयों, अगर हम सीड का ट्रीटमेंट नहीं करते हैं तो ज़्यादा चांसेस होते हैं कि सीड में फंगस लग जाएगा और सीड जर्मिनेट ही नहीं करता है। तो ये समस्या हमें देखने को मिलती है। किसान भाइयों, आजकल जो भी बीज हम खरीदते हैं, जो भी सीड हम खरीदते हैं, उसके पैकेट में लिखा हुआ रहता है कि यह बीज उपचारित है इस केमिकल से, केमिकल का नाम वहाँ पे लिखा हुआ रहता है। तो उस बीज का हमें उपचार नहीं करना है। ऐसे बीज जिसका उपचार नहीं किया हुआ है, सिर्फ वैसे बीज का ही हमें उपचार करना है। किसान भाइयों, दूसरी गलती है प्रो-ट्रे में बीज गहराई में बोना, यानी कि प्रो-ट्रे में जब हम ग्रोइंग मीडिया भर लेते हैं उसके बाद हम उसमें होल गड्ढे काफ़ी गहरे बना देते हैं, उसके बाद हम उसमें सीड बोते हैं, सीड का सोइंग करते हैं। अगर हम ऐसा करते हैं तो सीड जर्मिनेट करने में समय लगेगा और उसके सड़ने के भी चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं दोहराना है। किसान भाइयों, तीसरी गलती वो गलती है जिसे किसान भाई गलती समझते ही नहीं है। सामान्यतः वह क्या करते हैं कि जब प्रो-ट्रे में वो बीज बो लेते हैं उसके बाद उसमें वो पानी डाल देते हैं, यानी कि उसकी सिंचाई कर देते हैं, जिससे उसमें मौजूद cocopeat और वर्मी कंपोस्ट काफ़ी गीला हो जाता है और यह फंगस के ग्रोथ को काफ़ी सपोर्ट करता है, जिससे बीज सड़ने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं और जर्मिनेशन हमें कम देखने को मिलता है। तो किसान भाइयों, इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जब आप बीज बो लें उसके बाद आपको पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। आप बीज बोने के बाद पूरे प्रो-ट्रे को 10-10 का बंडल बना लीजिए और प्लास्टिक से कवर कर दीजिए और उसे एक अंधेरे रूम में रख दीजिए। और उसे कब तक रखना है तो उसे जब तक बीज जर्मिनेट नहीं कर जाए, जब जर्मिनेशन हो जाए तभी आप उसको बाहर निकालिए। अगर प्रो-ट्रे सूखा हुआ है तब आपको उसमें सिंचाई करना है और ये आपका पहला सिंचाई होगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है। किसान भाइयों, अब चलिए बात करते हैं चौथी गलती की। चौथी गलती ऐसी गलती है जिस पर कभी किसी का ध्यान जाता ही नहीं है। वो ऐसी कौन सी गलती है? आमतौर पर यह देखा जाता है कि जब हम प्रो-ट्रे में बीज बो लेते हैं तो उसे हम कहीं भी रख देते हैं, या तो उसे हम सीधे धूप में रख देते हैं या किसी छाया जगह में रख देते हैं। तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि ऐसा करने से अनुकूल वातावरण नहीं मिल पाता है, यानी कि फेवरेबल इन्वायरमेंट नहीं मिल पाता है, जिससे जर्मिनेशन अफेक्ट होता है और ग्रोथ भी नहीं होता है। इससे बचने के लिए आपको ध्यान रखना है कि गर्मी के दिनों में हमेशा शेड नेट का ही हम प्रयोग करेंगे। आप देख सकते हैं ये ग्रीन शेड नेट स्ट्रक्चर है। इसी तरह का आपको स्ट्रक्चर बना लेना है। और ध्यान रहे कि ग्रीन शेड नेट का प्रयोग सिर्फ और सिर्फ आपको गर्मी के दिनों में ही करना है, क्योंकि किसान भाई इसे ग्रीन हाउस समझते हैं और इसका प्रयोग हमेशा करते हैं। तो आपको इसका प्रयोग सिर्फ और सिर्फ गर्मी के दिनों में ही करना है, क्योंकि इसका काम धूप को रोकने का होता है और अंदर के वातावरण को थोड़ा ठंडा बनाए रखने का काम ये करता है। किसान भाइयों, इन बातों को आपको समझना काफ़ी आवश्यक है, तभी आप अच्छे तरीके से मैनेजमेंट कर सकते हैं। किसान भाइयों, अब बात करते हैं ठंड के मौसम में। तो ठंड के मौसम में बाहर का वातावरण काफ़ी ठंडा हो जाता है, जिसकी वजह से पौधों का विकास काफ़ी कम हो जाता है, काफ़ी स्लो हो जाता है। और इससे बचाने के लिए हमें जहाँ पे नर्सरी तैयार कर रहे हैं वहाँ का वातावरण थोड़ा गर्म करना पड़ेगा, जिससे कि पौधों का विकास अच्छे से हो। तो इसके लिए हमें पॉली हाउस का यूज करना पड़ता है, यानी कि ऊपर में जो मटेरियल हम लोग यूज करेंगे, जो क्लैडिंग मटेरियल हम लोग यूज कर रहे हैं, वो हमें प्लास्टिक का यूज करना है, जिससे कि वातावरण अंदर का गर्म होगा और पौधों का विकास काफ़ी अच्छा होगा और समय भी कम लगेगा। तो किसान भाइयों, ठंड में आपको पॉली हाउस का यूज करना है। आप देख लीजिए पॉली हाउस का स्ट्रक्चर ऐसा होता है। इस तरह से आपको एक स्ट्रक्चर तैयार कर लेना है, जिसके अंदर में आपको नर्सरी तैयार करना है। अब बात करते हैं बरसात के मौसम में। किसान भाइयों, जैसा कि आप जानते हैं कि बरसात में काफ़ी समस्या होती है नर्सरी तैयार करने में, क्योंकि वर्षा होती है, बरसात होती है, और जिससे जिससे पानी काफ़ी पड़ता है नर्सरी पे और पौधों के डैमेज होने का चांस काफ़ी बढ़ जाता है, फंगल अटैक ज़्यादा होता है। तो इससे बचने के लिए आपको क्लैडिंग मटेरियल, मतलब ऊपर में सिर्फ आपको प्लास्टिक डाल लेना है। अगर आप ऊपर में प्लास्टिक डाल देते हैं तो पानी नहीं पड़ेगा, जिससे पौधों का विकास काफ़ी अच्छा होगा, अच्छा ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा, टेम्परेचर भी अच्छा खासा बना हुआ रहता है। तो किसान भाइयों, आपको इन सभी बातों का ध्यान रखना है कि किस मौसम में हमें किस तरह का स्ट्रक्चर तैयार करना है। अब बात करते हैं पांचवी गलती की। तो किसान भाइयों, ये बहुत ही आम गलती है, यानी जिस पर किसी का ध्यान तो बिल्कुल भी नहीं जाता है। किसान भाइयों, जब हम नर्सरी में पौधे तैयार कर लेते हैं तो किसी प्रोटेक्टेड स्ट्रक्चर में तैयार करते हैं। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि ठंड, गर्मी और बरसात में हम किस तरह के स्ट्रक्चर का प्रयोग करते हैं, जिससे नर्सरी के अंदर का एक अलग वातावरण हम लोग तैयार करते हैं, जिसमें पौधे अच्छे तैयार होते हैं। तो किसान भाइयों, अंदर और बाहर का जो वातावरण है वो काफ़ी अलग होता है। तो उस बाहर के वातावरण से अनुकूल बनाने के लिए हमें पौधों को हार्डनिंग करना पड़ता है, यानी कि जिस वातावरण में हम पौधों को लेकर के जा रहे हैं उस वातावरण से पौधों को मैच करना होता है, जिससे कि पौधे डैमेज ना हो।
उदाहरण के लिए मैं आपको बताता हूँ कि अगर हम ठंड के दिनों में पौधे तैयार कर रहे हैं तो पौधे हम पॉली हाउस में तैयार करेंगे और पॉली हाउस के अंदर का तापमान बाहर के तापमान की तुलना में ज़्यादा होगा, अधिक होगा। और अगर ऐसे में हम डायरेक्ट पॉली हाउस से पौधे निकाल करके खेत में लगा दें तो बाहर ठंड की वजह से पौधे मर जाएंगे, क्योंकि उसको वो ठंड अचानक मिला है। तो ऐसे सिचुएशन से बचने के लिए हमें पौधों को बाहरी वातावरण के अनुकूल बनाना पड़ेगा। इसके लिए हम क्या करते हैं कि जो नर्सरी हमने तैयार किया है, ट्रांसप्लांटिंग से एक सप्ताह के पहले नर्सरी के क्लैडिंग मटेरियल को, यानी कि नर्सरी के स्ट्रक्चर में जो हमने छत के रूप में प्रयोग किया है, या तो प्लास्टिक का प्रयोग करते हैं या फिर ग्रीन शेड नेट का प्रयोग करते हैं। तो अगर हमने प्लास्टिक का प्रयोग किया है तो उसे पहले दिन हमें एक घंटे के लिए हटाना है और फिर से ढक देना है। फिर दूसरे दिन दो घंटे के लिए हटाना है, फिर से ढक देना है। तीसरे दिन तीन घंटे के लिए हटाना है और फिर से ढक देना है। ऐसे करते करते हम सात दिनों तक ये प्रोसेस करेंगे। ऐसा करने से पौधे बाहरी वातावरण के अनुकूल हो जाते हैं और जिसका हम ट्रांसप्लांट करेंगे तो खेत में पौधों का कोई नुकसान नहीं होता है। तो किसान भाइयों, ये प्रोसेस आपको ज़रूर ही करना है। किसान भाइयों, प्रो-ट्रे नर्सरी से रिलेटेड आपको इतनी ज़्यादा जानकारी और किसी चैनल में देखने को नहीं मिलेगी। इससे पहले भी मैंने ऑलरेडी तीन वीडियो अपलोड कर चुका हूं, आप वो प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। प्रो-ट्रे में नर्सरी तैयार करने का पूरा प्रोसेस, किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और आपके सवालों का मैंने ऑलरेडी पिछले वीडियोज़ में जवाब दिया है। तो किसान भाइयों, मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से आज आपको बहुत कुछ जानकारी मिली होगी और बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो ज़रूर ही सब्सक्राइब कर लें और हमारे चैनल से जुड़ जाएं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, लेते हैं आपसे विदा, तब तक के लिए धन्यवाद।